नमस्कार। बात सन उन्नीस सौ बासठ तिरसठ की है। तब कैंची में निर्माण कार्य चल रहा था मंदिर और आश्रम का। और बड़ी बात यह थी कि उन दिनों महाराज भी अक्सर वहीं रह रहे थे, जहाँ ईंट, पत्थर, सीमेंट, लोहा, लकड़ी आदि से इमारत का निर्माण होता है। कोई सी भी इमारत हो, चाहे घर हो, व्यावसायिक इमारत हो, स्कूल हो, अस्पताल हो या मंदिर ही क्यों ना हो, सबका निर्माण तो निर्माण सामग्री से एक सही होता है, परंतु महाराज की उपस्थिति उसमें उस तत्व को मिला रही थी जिससे कि फिर वह स्थान धाम हो जाता है। वो महाराज की आध्यात्मिक ऊर्जा थी जिससे महाराज की उपस्थिति से वो स्थान यूँ समझिए कि जैसे आध्यात्मिक ऊर्जा से चार्ज होता जा रहा था, बुनियाद से ही शुरू होकर। एक बार किसी ने महाराज से कहा था, वहीं पर महाराज काम देख रहे थे, तो उसने कहा, महाराज इतने निर्जन स्थान में ना आने जाने का कोई सही मार्ग है, बिजली पानी आदि की कोई सुविधा नहीं है, और फिर भी आप एक बड़ा निर्माण कार्य करा रहे हैं। तो महाराज ने हंसकर उसे सिर्फ इतना कहा, एक दिन सारी दुनिया आएगी यहाँ। दरअसल जब यूँ तो ईश्वरीय ऊर्जा सब जगह बराबर समान मात्रा में फैली हुई है, परंतु पृथ्वी में जैसे पानी है सब जगह है, परंतु स्थान विशेष पर वो सहजता से उपलब्ध हो जाता है, महत्व है उस स्थान का। वैसे ही संत के आसन के स्थान पर, संत के रहने के स्थान पर, संत के साधना के स्थान पर वो स्थान जो होते हैं वो विशेष रूप से ऊर्जा से संपन्न हो जाते हैं और तब धाम बनता है। ऊर्जा का धाम, कृपा का धाम, प्रेम का धाम, कर्मयोग का और सेवा का धाम। महाराज वहाँ जब रहते तो एक छोटी सी मंडली उन दिनों महाराज के पास हमेशा ही रहा करती थी। आसपास के लोग ही हुआ करते थे अधिकांश, और महाराज का भी आसपास के इलाके में नैनीताल, हल्द्वानी, अल्मोड़ा तक, रानीखेत, भवाली इत्यादि स्थानों पर रहने वाले कुछ परिवारों के यहाँ सहज ही आना जाना था। एक पारिवारिक सदस्य की तरह महाराज कभी भी चले आते और फिर यूं ही चले भी जाते। तो एक बात होती थी कि महाराज जैसी नगर में कहीं भी आए, नैनीताल आए, हल्द्वानी आए, तो एक जुमला जो स्थानीय कुमाऊनी बोली से है वो अक्सर सुनाई देता था, कांछन। कांछन मतलब कहाँ है।
यानी महाराज कहाँ हैं? क्यों? क्योंकि महाराज का कोई निश्चित नहीं होता था। अभी तो जरा देर पहले मालूम पड़ा कि वहाँ हैं, और जब तक वहाँ जाते लोग तो मालूम पड़ा वहाँ से निकल के कहीं और चले गए। तो ये सवाल अक्सर होता था, काछन यानी महाराज कहाँ हैं? महाराज उस मंडली के साथ जहाँ निर्माण कार्य चल रहा था, तो आप कल्पना करिए कि कैसा सौभाग्य था उस मंडली का, जो उस उन दिनों उस एकांत के क्षणों में महाराज के साथ जिनको रहने का सौभाग्य मिल रहा था। कैसी लीला महाराज की उस समय होती होगी। उनसे अगर पूछा जाता था, मैंने कई बार उस पुरानी मंडली के लोगों से मेरा सौभाग्य था कि उनसे संपर्क मेरा बचपन से रहा है, तो जब उनसे सवाल पूछता था कि तब कैसा होता था, तो उन सबका एक ही जवाब होता था। वो उत्तर देने में कुछ कहीं जैसे खो से जाते थे और फिर एक ही जवाब होता था, कुछ नहीं कह सकते, कुछ कह ही नहीं सकते, क्या था तब। महाराज का मूड कभी रात को ही कह देंगे चलो आओ सड़क में बैठेंगे। अब उन दिनों में सड़क में ट्रैफिक इत्यादि कुछ नहीं हुआ करता था, कुछ गिनी चुनी बसें और ट्रक आते जाते थे, अन्यथा सुनसान और सन्नाटा रहता था पहाड़ की सड़कों में। तो महाराज के लिए कोई नई सी चीज़ नहीं थी कि वहाँ निर्माण कार्य जहाँ हो रहा था वहाँ से निकल कर सड़क में कहीं भी निकल जाएं, पैरापिट में बैठ जाएं, सड़क में ही बैठ जाएं, कहीं भी बैठ जाएं और वहीं मंडली जम जाए। महाराज की चर्चाओं का तो कोई अंत ही नहीं था, लगातार विषय बदलते रहते थे। महाराज के वैसे ही मूड बदलते रहते थे और वो लोग उसके साक्षी थे। दरअसल महाराज कोई जब ऐसे सत्संग की जब बात आती है तो ये ना समझिए कि किसी शास्त्र की चर्चा हो रही हो, कोई दार्शनिक विचार की चर्चा हो रही हो, ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि महाराज का जो संग था वही महासत्संग था। बस जिसको मिलना होता वहीं से समाधान मिल जाता, वहीं से संतोष मिल जाता, सहारा मिल जाता, आनंद मिल जाता और सौभाग्य है तो शक्तिपात हो जाता वहां पर आनंद का। बस वो लोग तो यही कहते थे, बस कुछ नहीं कह सकते, कुछ नहीं कह सकते। उन दिनों की याद में क्या था वो हम कुछ कह ही नहीं सकते, कोई शब्द नहीं उसको समझाने के लिए। शायद वो वैसी बात थी, गिरा अनयन नयन बिनु बानी, कि आंखों ने तो देखा लेकिन उसकी कहने के लिए जिह्वा नहीं है, और जिह्वा जो कह सकने की सामर्थ्य रखती है उसने देखा ही नहीं, देखा तो आंखों ने था। सड़क और निर्माण स्थल के बीच में बहने वाली नदी शिप्रा, उसको महाराज उत्तरी गंगा कहते थे।
भागीरथी की तरह ही गंगोत्री में वह उत्तरमुखी जैसे हो जाती हैं। कैंची में भी धारा जो है वो उत्तरमुखी होकर बहती है, इसलिए महाराज उसको गंगोत्री कहते थे। और वैसे महाराज कहते थे हर नदी गंगा मैया है, क्योंकि जो नदी जिसको जहाँ जल उपलब्ध करा रही है उनके लिए तो गंगा माई है, माई है वो। तो सड़क से निर्माण स्थल तक आने के लिए उस ज़माने में एक लकड़ी का पुल था जो सड़क को पार करके आप खेतों के बीच में से निकलते थे, और वो लगभग नदी के सतह के जरा सी ऊपर ही था। तख्तों से बना हुआ था, बल्ली और तख्तों से बना हुआ सकरा पुल था। शायद उसकी चौड़ाई तीन चार फुट से ज़्यादा नहीं रही होगी। और जो अभी मंदिर है उनके लगभग सामने खुलता था वो। और महाराज कभी भी निकल के दिन में शाम को पुल में ही बैठ जाएं, नदी के पत्थरों में बैठ जाएं, और वहीं मंडली जम जाती थी। बस कब तक महाराज उठेंगे, कब तक क्या चर्चा चलती रहेंगी, ये तो बस सोचा जा सकता है। और वातावरण कैसा होता होगा उस समय शाम को वहाँ। आप अभी भी अगर कैंची धाम से आगे चलकर नदी के दिशा में बढ़ें आगे को प्रवाह के, तो कई आपको ऐसे स्थल जहाँ दिखाई देंगे जहाँ अभी भी जो है एकांत है वैसा ही, और लगभग वैसा ही है। वो झाड़ियाँ, वो पेड़, वो नदी का कलकल, सब कुछ वैसा ही है। उस ज़रा देर अगर आपको सौभाग्य मिले कहीं पर बैठ के शांत में, एकांत में, तो उन पलों को आप अपने ध्यान में सचमुच प्रसाद के रूप में पा सकते हैं आज भी। तो महाराज इसी तरीके से जाके बैठ जाते थे और चर्चाएं वहाँ पर इधर उधर की चलते रहती थी। एक बार की बात है, ऐसे ही महाराज छोटी सी मंडली के साथ पुल के पास नदी के पत्थरों में सब लोग बारी बारी से इधर उधर उधर फैल के बैठे हुए थे। ज़रा देर बाद उस मंडली के में हमेशा ही आने वाले एक प्रेमी भक्त का आना हुआ। वो आए और महाराज को प्रणाम करके पास के एक पत्थर में बैठ गए। उनकी मुखमुद्रा बड़ी दुखी और उदास थी, वो सर झुकाए बैठे हुए थे। महाराज ने उनकी ओर को देखा और देखते रहे, देखते रहे महाराज उनको, और वो सज्जन सर झुकाए बैठे हुए थे, दुखी थे। और महाराज ने कहा, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है? और उन सज्जन ने वैसे ही सर झुका के उत्तर दिया, महाराज के एक अन्य वृद्ध प्रेमी भक्त का नाम लेते हुए कि महाराज उनका स्वर्गवास हो गया है। कुछ क्षणों की चुप्पी के बाद, और सन्नाटा छा गया था वहां पर, किसी के स्वर्गवास का समाचार था। कुछ देर की चुप्पी के बाद महाराज बोले, उसका स्वर्गवास हो गया, तू क्यों दुखी है? तो उसका स्वर्गवास हो गया, तू क्यों दुखी है? तो उन व्यक्ति ने व्यथित स्वर में उत्तर दिया, महाराज वो नहीं रहे, मर गए हैं। और महाराज ने कहा अच्छा। और महाराज की दृष्टि उनसे हटके अपने चरणों के पास बहते हुए पानी में जाके टिक गई। जैसे महाराज कोई गहन चिंतन में, विचार में थे, अपने आप से बात कर रहे हों। फिर बोले, तो गंगा माई भी नहीं रहेगी, मर जाएगी? पहाड़ों से चल के मैया सागर तट तक पहुंचती है, नहीं रहने के लिए, मरने के लिए या सागर हो जाने के लिए। और फिर सागर से उड़कर वापस पहाड़ों में बरस जाती है और चलती रहती है, चलती रहती है, मैया चलती रहती है। अरे मृत्यु नहीं है, काल चक्र है, चलता रहता है। इसको महाराज के गहन सरल शब्दों का सम्मोहन कहें या उनकी करुणा, प्रेम और सत्य का शक्तिपात कि सब जैसे सन्न हो गए, सुदबुद गवा बैठे। किसी को कोई आभास नहीं था कि वक्त बदल रहा है, बीता जा रहा है। बस वक्त बहते हुए पानी की तरह बह रहा था, लेकिन किसी को कोई आभास नहीं था। और घाटी में रात का अंधेरा उतर आया। तब अचानक महाराज की आवाज़ सुनाई दी, उठो चलो। और सब लोग महाराज के पीछे पीछे आश्रम की ओर को चल दिए। नमस्कार।